नमस्कार मित्रों, मैं प्रतीक आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन जब से bahubali 2 रिलीज हुई है तब से इसकी सुनामी रुकने का नाम नहीं ले रही। बीतते हर दिन के साथ ये सफलता की नई नई ऊंचाइयों को छू रही है। अब इसके सफलता के पीछे की वजह क्या है, कारण क्या है, इसके ऊपर कई लोगों ने अपनी अपनी तरह से विश्लेषण रखा है, इसके कारण बताए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, केवल ये जानने के लिए लोग थिएटर में जा रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई स्पेशल इफेक्ट्स की वजह से लोग थिएटर में जा रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल से केवल इन पैमानों पर बाहुबली जैसी फिल्म की सफलता को नापना ये उस फिल्म के साथ अन्याय होगा। क्योंकि देखिए, अगर केवल यही लोगों को जानना होता कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, तो इसका सीक्रेट तो जिस दिन फिल्म रिलीज हुई उसी दिन सोशल मीडिया पर लीक कर दिया गया था। वो वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल कराया गया था, एक मिनट की उस क्लिप को जब कटप्पा ने बाहुबली को मारा था। तो फिर लोग थिएटर में क्यों गए फिल्म देखने के लिए? तो ये पैमाने सरासर गलत है बाहुबली की सफलता के। तो मैंने जो इसके ऊपर पॉइंट्स तैयार किए हैं बाहुबली की सफलता के पीछे की वजह, वो आज मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। तो बाहुबली की सफलता के पीछे का जो सबसे पहला और सबसे मुख्य कारण है वो है ss rajamouli सर का कड़ा परिश्रम और गहरा अध्ययन, गहरा अभ्यास। मतलब देखिए, इस फिल्म को लिखने के लिए उन्होंने कितना गहरा अभ्यास किया है, कितना अध्ययन किया है, कितनी मेहनत की है, ये हम सोच भी नहीं सकते। इसके एक एक छोटे से छोटे सीन के ऊपर भी उन्होंने कई कई दिनों तक, कई कई महीनों तक मेहनत की है। मतलब देखिए, अब आपको याद होगा जब bahubali 1 रिलीज हुई थी, उसके बाद वो सीन आपको जब याद है जब बाहुबली महिष्मती साम्राज्य की तरफ जाता है, महिष्मती किंगडम की तरफ वो घोड़े के ऊपर सवार होकर जा रहे होते हैं, उस समय का वो सीन आप याद करिए। अब उस सीन को किस प्रकार से लिखा गया है ss rajamouli सर ने, वो मैं आपको अभी बताता हूं। सबसे पहले बाहुबली घोड़े के ऊपर सवार होकर मिट्टी के एक बहुत बड़े ढेर को तोड़ते हुए उसमें से बाहर निकलते हैं। तो यहां पर सबसे पहला उल्लेख हुआ पृथ्वी का। उसके बाद देखिए, जब वो घोड़े के ऊपर सवार होकर जाते हैं तो अचानक से बिजली कड़कती है, एक पेड़ के ऊपर, एक सूखे पेड़ के ऊपर बिजली गिरने की वजह से वो जल जाता है और फिर वहां पर अग्नि फैल जाती है सब तरफ। और उस अग्नि में से पार होते हुए घोड़े पर सवार होकर जो शिवडू शिवडू जो उनका नाम पहला पुराना नाम था शिवडू, जो बाद में उनको पता चला कि वो खुद महेंद्र बाहुबली है, तो वो prabhas उस अग्नि में से पार होते हुए घोड़े पर सवार होकर जाते हैं। तो दूसरा उल्लेख हुआ यहाँ पर अग्नि का। तीसरा, जब वो महिष्मती किंगडम के बाहर पहुंचते हैं, महिष्मती साम्राज्य के बाहर पहुंचते हैं, तो घोड़े को वहां पर रखकर वो पानी में कूदते हैं। तो सब उसके बाद वो पानी में छलांग लगाकर पानी में तैर कर उसमें से बाहर निकलते हैं। तो यहाँ पर तीसरा उल्लेख हुआ जल का। उसके बाद वो दीवार पर चढ़कर, ऊंची दीवार पर चढ़कर आकाश में से जमीन पर कूदते हैं। तो यहाँ पर चौथा उल्लेख हुआ आकाश का। और इस सीन को आप ध्यान से देखिए, वो ऐसा भी दिखा सकते थे ऊपर से कूद छलांग लगाते हुए बाहुबली को, लेकिन उन्होंने उस सीन को जो एंगल लिया है वहां पर साफ तौर पर आकाश को दिखाया है। तो यहाँ पर rajamouli सर का जो उद्देश्य था वो साफ तौर पर हमें पता चलता है कि वो यहाँ पर आकाश को ही दिखाना चाहते हैं। इसके बाद देखिए, जब वो जमीन पर आते हैं, जब वो वहां पर जमीन पर आते हैं उसके बाद देखिए जब वो चलते हैं उस समय एक तेज आंधी चल रही है, इस प्रकार से वहां पर सीन है। तो यहाँ पर पांचवा उल्लेख हुआ वायु का। मतलब देखिए पृथ्वी, अग्नि, जल, आकाश और वायु, इन पंच महाभूतों का उल्लेख उन्होंने यहाँ पर किया है। तो इसके द्वारा ss rajamouli सर हमें यहाँ पर दिखाना चाहते हैं कि भाई जो शिवडू है, जो प्रतीक दिखाया गया है भगवान का, तो भगवान सब पंच महाभूतों में व्याप्त है। इस प्रकार से भी हम इस सीन का विश्लेषण कर सकते हैं, या ऐसा भी कह सकते हैं कि भाई उनका जो पुराना रूप था शिवडू का, उस रूप के बाद उन, उनको महेंद्र बाहुबली के रूप में एक नया जन्म मिला है, ऐसा भी हम कह सकते हैं। तो एक नया जन्म उनको जब मिला है तो पंच महाभूतों से हमारा ये शरीर बनता है। तो यहाँ पर ss rajamouli सर यही दिखाना चाहते हैं कि जिस प्रकार से उनको वो नया जन्म मिला है तो पंच महाभूतों से ही हमारा शरीर बनता है। तो यही जो हमारे शास्त्रों में दिखा लिखा गया है, पंचमहाभूतों से हमारा शरीर बनता है, फिर उसी में विलीन भी हो जाता है। तो यही चीज ss rajamouli सर ने इस एक छोटे से सीन में हमें दिखा दी। तो मतलब आप सोच सकते हैं इस सीन को वो साधारण रूप से भी दिखा सकते थे, मतलब केवल वो महिष्मती किंगडम में जा रहे हैं और फिर चले गए अंदर, इस प्रकार से साधारण रूप से भी दिखा देते तो भी चल जाता। लेकिन फिर क्या वो एपिक फिल्म हम उसे कह सकते थे, एक महाकाव्य हम उसे कह सकते थे? नहीं। इस एक सीन के पीछे उनकी मेहनत को आप देखिए, कितना गहरा अध्ययन है, कितना शास्त्रों का अध्ययन है ss rajamouli सर का, इसके पीछे हमें साफ पता चलता है। तो इसी से हमें पता चलता है कि यार कितनी कड़ी मेहनत ली है उन्होंने एक एक सीन के ऊपर, एक एक छोटे से छोटे पात्र के ऊपर भी उन्होंने कितनी मेहनत की है। तो इस बाहुबली की सफलता की जो सबसे मुख्य वजह है वो है ss rajamouli सर का अभ्यास। इसके बाद बाहुबली के पीछे की जो मुख्य वजह है वो है इसके पात्र। इसके एक एक पात्र में हम किसी न किसी गुणदोष का वर्चस्व देख सकते हैं। अब भल्लाल देव का पात्र ले लीजिए, उनके पात्र में द्वेष का वर्चस्व है। अपने ही भाई से द्वेष करने के कारण किस प्रकार से उनकी दुर्गति होती है वो हम बाहुबली में देख सकते हैं। अब बिज्जला का पात्र ले लीजिए, जो भल्लाल देव के भल्लाल देव के पिताजी दिखाए गए हैं, उनके पात्र में मोह का वर्चस्व दिखाया गया है। पुत्र मोह के कारण किस प्रकार से कोई आदमी कितना अंधा हो जाता है और किस प्रकार से गलत निर्णय लेता है वो हम बिज्जला के पात्र के द्वारा सीख सकते हैं। इसके बाद आप शिवगामी देवी का पात्र ले लीजिए, उनके पात्र में हमें अति आत्मविश्वास दिखाई देता है। अति आत्मविश्वास, अति स्वाभिमान, स्वाभिमान के कारण भी आदमी किस प्रकार से गलत निर्णय ले सकता है, किस प्रकार से उसके दुष्परिणाम हमें देखने को मिल सकते हैं, ये हम शिवगामी देवी के पात्र के द्वारा सीख सकते हैं। इसके बाद कटप्पा का पात्र आप ले लीजिए। कटप्पा के पात्र में दिखाई देती है हमें निष्ठा, स्वामी निष्ठा, अपनी वचनबद्धता, कर, कर्तव्य परायणता हम कटप्पा के पात्र के द्वारा हमें देखने को मिलती है। इसके बाद देवसेना का पात्र, उनके पात्र शक्ति का स्वरूप दिखाया गया है। और prabhas, prabhas का पात्र तो मतलब सर्वगुण संपन्न कोई व्यक्ति किस प्रकार से होता है वो दिखाया गया है बाहुबली के पात्र के रूप में। तो इतने स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स इसके लिखने के पीछे इनकी जो मेहनत है, यही है बाहुबली की सफलता की दूसरा मुख्य कारण।
इसके बाद बाहुबली की सफलता का जो तीसरा कारण मुझे लगता है वो है इसमें किया गया नैतिक मूल्यों का सम्मान। स्ट्रांग वैल्यूज जो हमें आजकल की बॉलीवुड के फिल्मों में देखने को नहीं मिलती है, वो यहाँ पर हमें साफ तौर पर दिखाई देता है कि किस प्रकार से हमारे नैतिक मूल्यों का सम्मान बाहुबली में किया गया है। वचनबद्धता, स्वामी निष्ठा, कर्तव्य परायणता, कर्तव्य निष्ठा, ईश्वर भक्ति, इस प्रकार के मूल्यों का किस प्रकार से सम्मान किया गया है बाहुबली में, ये इसके पीछे की सफलता की मुख्य वजह है। इसी वजह से इसके हर एक पात्र के साथ, इस फिल्म के साथ लोग दिल से जुड़ जाते हैं, क्योंकि इनमें हमारी संस्कृति का, हमारी परंपराओं का, हमारे मूल्यों का सम्मान किया गया है। बड़ों का आदर किस प्रकार से करना है, एक अच्छा शासक किस प्रकार से हो सकता है, और अति आत्मविश्वास के कारण भी आदमी किस प्रकार से कभी-कभी गलतियां कर जाता है, मतलब हर चीज इसमें सीखने लायक है। यही है बाहुबली की सफलता की तीसरी मुख्य वजह। इसके बाद बाहुबली की सफलता के पीछे का जो चौथा मुख्य कारण है वो है गुड इंटेंशंस। नेक इरादे से बनाई गई ये फिल्म है, इसी वजह से ये फिल्म इतनी सफल हो गई है। मतलब देखिए, केवल पैसे कमाना rajamouli सर का उद्देश्य नहीं है। अगर केवल पैसे कमाना ही किसी व्यक्ति का उद्देश्य होता है तो वो तो या तो एकता कपूर बन जाता है या तो महेश भट्ट बन जाता है। तो यहाँ पर हम साफ तौर पर देख सकते हैं कि केवल पैसे कमाना rajamouli सर का उद्देश्य कभी नहीं रहा है। हमारे संस्कृति का, हमारे परंपराओं का, वचनबद्धता, कर्तव्यनिष्ठा, स्वामी निष्ठा, एक स्ट्रांग फिल्म हर प्रकार से उन्होंने अपनी जी जान लगा दी है यार इस फिल्म को लिखने के लिए, इस फिल्म को बनाने के लिए। तो सच में सैल्यूट है rajamouli सर को, उनकी मेहनत को, उनकी पूरी टीम को, उनके हर के कास्ट और क्रू मेंबर्स ने इतनी मेहनत की है तभी इतना बढ़िया प्रोडक्ट हमारे सामने आ पाया है। और इसके पीछे की सबसे मुख्य वजह है उनके नेक इरादे। तो ये मुझे चौथा उसका मुख्य कारण लगता है। इसके बाद बाहुबली की सफलता का पांचवा और सबसे मुख्य कारण जो मुझे लगता है वो है ss rajamouli सर की विनम्रता। कितने डाउन टू अर्थ है वो, कितनी विनम्रता है उनके अंदर, ये हम सोच भी नहीं सकते। अब देखिए, पिछले महीने जब bahubali 2 का प्रीमियर का प्रोग्राम था, वहां पर जब ss rajamouli सर को स्टेज पर बुलाया गया तब उनकी आंखों से आंसू छलक आए। मतलब उनके चेहरे की तरफ देख के यार हमें सच में कितने विनम्र है वो, इतनी सफलता के बावजूद भी उनके अंदर रत्ती भर भी अहंकार नहीं है। सच में उनका चलना, बोलना, हंसना, मुस्कुराना, सच में सब कुछ, सब हर एक चीज में उनकी विनम्रता छलकती है। उनका अंदर रत्ती भर भी अहंकार नहीं। हमें उनके स-, उन तरफ, उनके तरफ देख के साफ पता चलता है यार मैं बोल नहीं पा रहा हूं, उनकी स्तुति करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। सच में इसी वजह से जिस फल, अ, पेड़ पर फल होते हैं ना, वही पेड़ झुकता भी है। मतलब ये जो कहा जाता है एक विनम्र व्यक्ति किस प्रकार से होता है ना, ये हम साफ तौर पर ss rajamouli सर की तरफ देखकर पता चलता है। इतनी सफलता के बावजूद भी उनके अंदर जरा सा भी अहंकार नहीं है। इसी वजह से इतनी बड़ी सफलता उनको मिली है और वो डिजर्व करते हैं इसको। मतलब सच में उनको इससे भी बहुत ऊंची सफलताएं मिले जीवन में, वो और आगे बढ़े, यही मैं ईश्वर से कामना करता हूँ।
तो दोस्तों, ये थे पांच कारण जो मुझे लगते हैं कि बाहुबली की सफलता के पीछे हो सकते हैं। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक करना मत भूलना और इसको अपने मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।